हेलो दोस्तों, Agyat ek khoj में आप सभी का स्वागत है। यह चैनल हमारे जैसे समान विचारधारा वाले हिंदुओं के लिए है जो अपने धर्म से जुड़ना चाहते हैं। हमारे प्राचीन ग्रंथों से जुड़ी सच्ची अज्ञात कहानियों को देखने, सुनने और उस पर चर्चा करना चाहते हैं। मेरी ही तरह बहुत से लोग इस बात पर आश्चर्य करते होंगे कि विष्णु का अवतार होने के बावजूद भी कैसे एक भगवान को अपने जीवन काल में इतना कुछ सहना पड़ा। आइए जानते हैं इसके पीछे का कारण। हालांकि जैसा कि हम सभी जानते हैं, होई है वही जो राम रची राखा, जिसका अर्थ है सभी कुछ जो गठित हो रहा है वह भगवान द्वारा बनाई गई योजना का हिस्सा है। यहाँ तक कि स्वयं भगवान भी मानव रूप में अपनी माया से अछूते नहीं रह पाते। नारद भगवान विष्णु के सबसे बड़े भक्तों में से एक थे। उनकी तपस्या और ध्यान इतना मजबूत था कि कुछ भी उनके मन को परेशान नहीं करता था। लेकिन परम भक्त भी कहाँ भगवान की माया से बच सकते हैं। नारद जी उसी चक्र में अभिमान का शिकार हो बैठे। एक बार नारद मुनि एक विशेष गुफा में ध्यान लगाने गए, जिसे शिव ने आशीर्वाद दिया हुआ था कि कोई भी इस तपोवन में बैठे ध्यान करने वाले मुनि को परेशान नहीं कर पाएगा। खैर, नारद इस बात से अनभिज्ञ थे और अनजाने में उसी तपोवन में बैठ गए और ध्यान करने लगे। लेकिन वास्तविक कारण ना जानते हुए उन्होंने इस तथ्य पर बहुत गर्व किया कि वह प्रलोभन और वासना से ऊपर हो गए हैं और उन्होंने किसी भी तरह की सांसारिक इच्छा के संबंध में कामदेव को जीत लिया है। वह इस बात को सभी को शेखी बघारने लगे। एक दिन भगवान शिव के समक्ष अपनी बढ़ाई करने लगे। शिवजी ने उन्हें चेतावनी दी कि वह अपनी उपलब्धि पे ज्यादा मान ना करें और इसके बारे में शेखी बघारने के लिए किसी के पास ना जाएं। नारद ने इसे शिव की ईर्ष्या के रूप में लिया और भगवान विष्णु के सामने अपनी जीत के बारे में घमंडपूर्ण वर्णन किया। विष्णु ने अपनी माया की शक्ति का उपयोग करके उनके अभिमान को कम करने की ठानी। वैकुंठ से वापस आने पर भगवान नारद को एक अत्यंत खूबसूरत शहर दिखता है जो अपनी यात्रा में पहले कभी नहीं देखा था। वह शहर का दौरा करते हैं तो उन्हें पता चलता है राज्य पर शीलनिधि नामक राजा का शासन था और वह अपनी अत्यंत रूपवती बेटी विश्व मोहिनी के लिए एक स्वयंवर आयोजित करने की योजना बना रहा था। राजकुमारी भगवान श्री हरि की अनन्य भक्त थी। नारद को राजकुमारी की सुंदरता ने मोहित कर दिया। राजकुमारी को लुभाने में भगवान विष्णु की उसने मदद ली। वे प्रभु से उसे हरि का मुख देने के लिए कहते हैं। विष्णु जी नारद को सबक सिखाने के लिए उसे एक बंदर का चेहरा देते हैं। नारद इस तथ्य को भूल गए थे कि हरि का एक अर्थ बंदर भी होता है।
अपने इस नए रूप से अनजान नारद आत्मविश्वास से भरपूर उस बंदर के चेहरे के साथ स्वयंवर के लिए महल में जाते हैं। राजकुमारी प्रभु के विचार में इतनी खो जाती ही है कि उसे कोई और नहीं दिखता। नारद उसका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की पूरी कोशिश करते हैं। वहां एकत्र हुए दूसरे राजकुमार उनका मजाक उड़ाते हैं। तभी उसे प्रभु की उस चाल का एहसास होता है। दूसरी ओर राजकुमारी किसी पर भी ध्यान नहीं देती। प्रभु की प्रार्थनाओं में खोए दिल से भक्ति करती रहती है और अंत में प्रभु उसकी इच्छा पूरी करते हैं और रूप बदल के उसके सामने प्रकट होते हैं। वह उन्हें पहचान के उनके गले में माला, माला पहनाती है। लेकिन इससे पहले कि नारद को पता चलता कि यह सब भगवान द्वारा बनाया गया एक भ्रम था ताकि उसके अभिमान को खंडित किया जा सके, गुस्से में भर के उसने विष्णु जी से कहा कि प्रभु ने उसकी भक्ति का मजाक उड़ाते हुए उसके साथ विश्वासघात किया है और इसी के चलते वह भगवान को श्राप देते हैं कि अपने एक अवतार में उन्हें अपनी पत्नी से अलग होने का दर्द उठाना पड़ेगा और जिस बंदर के रूप में उनका इतना उपहास हुआ उसी बंदर प्रजाति से विष्णु जी को मदद मांगनी पड़ेगी। एक बंदर ही उसे अपने कष्टों से छुटकारा दिला सकेगा। श्राप मिलने पर विष्णु जी मुस्कुराए और कहा, मैं तुम्हारे श्राप को स्वीकार करता हूँ और मैं एक इंसान के रूप में अवतार लूंगा और मेरी देवी लक्ष्मी मेरी पत्नी होगी और मैं उनसे अलगाव सहन करूंगा। इस प्रकार जब विष्णु राम के रूप में पैदा हुए तो उन्हें माता सीता से वियोग सहना पड़ा और हनुमान नामक एक वानर ने उन्हें सीता जी को rawan के बंधन से मुक्त कराने में मदद करी। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और आगे आप कौन सी कहानियाँ देखना चाहेंगे नीचे दिए गए कमेंट्स में अपने विचार ज़रूर शेयर करें। Thank you.